आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने IQZ9X Android मॉइल फोन में आप अपने मुवाइल फोन के साइड वाले पावर बटन को दबाए भीना आप अपने फोन को स्विच आफ कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में हम आपको डीटेल में जानकरी देने वालों तो चलिए आप भी वीडियो का में स्टार्ट कर लेते हैं, देखें दूस्तों आप अपने मुबाइल फोन के साइड वाले पावर बटन को दबाए भीना फोन को स्विच आफ कर सकते हैं, कैसे, देखें इ इसके अगले पेज में आपको फिर से नीचे आना है, यहाँ पर आपको यह option मिलता है, accessibility menu, इसे आपको टैप करना है, तो आपको यह पेज आएगा, इस पेज को आपको ऊपर करना है, इसमें आपको नीचे अलाव का यह option दिखता है, अलाव पर टैप करना है, अब आपको ये page आता है, इसमें दो option है, इन दोनों में से आपको एक option select करना है, मैं आपको suggest करूँगा, इसमें आपको पहला option select करना है, tap accessibility button, इसे आपको select करना है, तो इसके name के आगे जो box है, इसे आपको tap करना है, तो इस box में right tick लग जाएगा, अब आपको नीचे save का ये button tap करना है, अब देखे, आपका ये button जो on हो जाता है, और जैसी ये button on होता है, तो आपकी phone की screen के उपर, ये accessibility menu का shortcut button आपको दिखाई देता है, ये button आपकी phone की screen के उपर सभी जगे आपको दिखाई देगा, इस button का आपना कभी भी किसी वक्त आप इसका use हमेशा कर सकते हैं, अब दिखे, आपको करना है क्या है, ये जो accessibility menu का shortcut button है इस button को आपको tap करना है, तो आपका इस तरीके से छोटा दा page हो बनुता है, इस page को आप left और right कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको और भी option दिखाई देते हैं, तो इस page में आपको इस power का option tap करना है, तो एक page आता है, इस page में आपको power off का option tap करना है, ठीक है, इस से आपका phone जो switch off हो जाएगा, ठीक है, तो दोस्तों ये एक तरीका है, mobile phone के side वाले power button को दबाए बिना phone को switch off करने का तरीका, तो वीडियो अच्छी लगे, तो इस setting को use करके देखिए,